नमस्कार प्यारे सम्मानित किसान भाइयों, आप देख रहे हैं विजय किसान और मैं आपका host doctor Nikunj Kumar Vijay। आज हम बात करेंगे पशुओं में खुरपका मुंहपका बीमारी की, जिसे हम फुट एंड माउथ डिजीज़ या FMD डिजीज़ के नाम से भी जानते हैं। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये किन पशुओं में होता है। तो जो विभक्त खुर वाले या जिनके खुर अलग अलग होते हैं, क्लोवन फुटेड पशुओं में अत्यधिक देखने को मिलता है। इसमें आपके भेड़, बकरी, गाय, भैंस, सुअर, हिरन इत्यादि पशु आ जाते हैं। यह एक वायरस से फैलने वाला बीमारी है जो पाइकोरना वायरस ओ ए सी और एशिया वन से भारत के अंदर अधिक फैलता है। तो जैसे कि अभी हमने बताया कि विषाणु जनित बीमारी है, तो कभी भी किसी भी मौसम में किसी भी आयु के पशु में हो सकता है। इसमें पशु की मौत बहुत कम केस में देखने को मिलती है, वो भी भूख या अन्य कारणों से, अन्यथा इसमें पशु की मौत नहीं होती। लेकिन उनकी जो कार्य क्षमता है वो पूरी तरीके से घट जाती है। दुधारू पशुओं का दूध पूरी तरीके से गिर जाता है और जो पशु गाभिन होते हैं तो उनमें गर्भपात वाली स्थिति भी बन जाती है और कई बार अल्पकालीन या फिर पूर्णकालीन बांझपन भी देखने को मिलता है। अब अगर हम लक्षण की बात करें तो इसमें तेज बुखार, पशु के मुंह, मसूड़े, जीभ के ऊपर नीचे, होंठ के अंदर का भाग तथा खुरों के बीच छोटे छोटे दाने बन जाते हैं और धीरे धीरे ये दाने बड़े होकर छाले के रूप ले लेते हैं और जिनमें जख्म बन जाता है और कई बार इन जख्मों में कीड़े भी हो जाते हैं। तो <clears throat> अब इसमें क्या है कि पशु जुगाली करना बिल्कुल बंद कर देता है, पशु के मुंह से लगातार लार गिरती रहती है, पशु सुस्त पड़ जाता है, खाना पीना बिल्कुल बंद कर देता है या फिर कई बार बहुत कम कर देता है। पशु लंगड़ा कर चलता है। कीचड़, मिट्टी आदि के संपर्क में आने से पशुओं के पैरों के जो दोनों खुरों के जो बीच की जगह है उसमें कीड़े हो जाते हैं घाव में। और जो दुधारू पशु हैं उनका दूध पूर्णतः सूख जाता है। पशु पैर को बार बार झाड़ता है, पैरों में सूजन खुरों के आसपास दिखाई देने लगती है, पशु लंगड़ा कर चलता है, कई बार वो चल भी नहीं पाता और खड़ा भी नहीं हो पाता। एक से दो दिन तेज बुखार पशु को होता है। घाव में कीड़े पड़ने से कई बार पशु की मृत्यु का कारण घाव में कीड़े पड़ना भी हो जाता है। मुंह से लगातार लार गिर गिरने की समस्या इसमें रहती है। पशु की कार्यक्षमता पूरी तरीके से घट जाती है। कई बार पशु स्वस्थ होने के बाद भी महीनों तक अपनी पूर्ण कार्यक्षमता पर नहीं आ पाता और जो प्रजनन क्षमता है उसका भी ह्रास होता है और कई बार पूर्णकालिक बांझपन पशुओं में देखने को मिलता है। अब अगर उपचार की बात करें तो जैसे कि आप जानते ही हैं कि खुरपका मुंहपका बीमारी के लिए कोई भी निश्चित उपचार अभी तक नहीं है। बस कुछ उपचार हैं जिनकी मदद से आप पशु को उसकी बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे नीम और पीपल की छाल का काढ़ा बना करके खुरों की सफाई करने के बाद फिनाइल युक्त पानी से धोकर उसके बाद उसमें मरहम, लोरेक्सन वगैरह कई तरह के मार्केट में उपलब्ध हैं जो घाव को सुखाने का भी कार्य करते हैं और साथ ही साथ जो मक्खियाँ हैं उन्हें बैठने से भी उस पर रोकते हैं। उनका स्प्रे या मरहम लगा दिया जाता है। मुँह के छालों को एक परसेंट फिटकरी के घोल से या फिर पोटास के घोल से बना करके उनसे जो है मुँह की साफ़ सफाई कर दी जाती है और उसके बाद में उनमें भी हल मरहम, मुलायम और सुपाच्य प्रोटीन युक्त खाना पशु को दिया जाता है। पशु चिकित्सक के परामर्श से कुछ एंटीबायोटिक हैं जो पशु को दिए जाते हैं। अगर हम सावधानियों की बात करें तो इसमें सबसे बड़ी सावधानी यही है कि रोगी पशु को हवादार स्थान पर और दूसरे पशुओं से अलग कर देना चाहिए। पशुपालक को भी यह ध्यान रखना चाहिए कि हाथ पैर साबुन से अच्छे से धोकर स्वस्थ पशु के पास जाएँ। दूसरा, पशु को जो उसका आसन है वो आरामदायक रखें, उसमें पुआल इत्यादि बिछा दें जिससे कि उनके खुरों पर मिट्टी न लग पाए और कीड़े जो घाव में हो जाते हैं उनसे बचा जा सके। दूसरा, जो पशुओं का बिछावन है उसमें जब मल मूत्र इत्यादि से वह गंदा हो जाए तो उस स्थिति में उसे वहाँ से उठाकर या तो जला देना चाहिए या फिर गड्ढों में दबा देना चाहिए। आपको यह सावधानी रखनी चाहिए कि वह किसी भी स्थिति में स्वस्थ पशुओं के पास तक ना पहुँचे। जो पशु लगातार लार गिर रही है वहाँ आसपास की मिट्टी अथवा जो बिछावन का हिस्सा है या फिर पशु का झूठा जो चारा है वो भी किसी स्वस्थ पशु तक ना पहुँचे, यह भी आपको सुनिश्चित कर लेना चाहिए। तो अब बात कर लेते हैं टीकाकरण की। तो जैसे आप सभी जानते ही हैं कि इस बीमारी का कोई भी निश्चित इलाज अभी तक नहीं है, तो इसके लिए वैक्सीन ही एकमात्र उपाय बच जाता है। तो इलाज से बेहतर बचाव वाली जो एक कॉन्सेप्ट है उसी पर चलते हुए छः माह से ऊपर के सभी पशुओं का टीकाकरण आप Foot and Mouth Disease के लिए।
खुरपका मुंहपका बीमारी के लिए करा सकते हैं। और यह पशुपालन विभाग की ओर से लगभग भारतवर्ष के सभी राज्यों में निःशुल्क उपलब्ध है। तो अगर आपने अभी तक अपने पशुओं का छः माह से ऊपर के पशुओं का टीकाकरण खुरपका मुंहपका के विरुद्ध नहीं कराया है तो आप अभी अपने नज़दीकी पशु स्वास्थ्य केंद्र पर जाकर वहाँ पर संपर्क करें पशु चिकित्सक से और वहाँ से अपने पशुओं के लिए आप वैक्सीन लगवा लें। तो किसान भाइयों, हमें उम्मीद है कि यह जानकारी आपके लिए उत्तम रहेगी और आपके काम आएगी। तो किसान भाइयों, आप हमें इजाज़त दीजिए। उससे पहले मैं आप सभी से अनुरोध करना चाहूँगा कि आप सभी कृपया करके हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को लाइक कर दीजिए और जिस विषय पर भी आप आने वाले समय में वीडियो चाहते हैं वह विषय आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम बहुत जल्दी कोशिश करेंगे कि उस विषय पर जल्द से जल्द आपके लिए वीडियो लेकर आएँ। तो किसान भाइयों, आपने हमें समय दिया, धन्यवाद, नमस्कार।